इंडिया ब्लॉक में इन दिनों हलचल तेज है। इंडिया ब्लॉक के नेता नीतीश कुमार को ऑफर पर ऑफर दे रहे हैं, समझा रहे हैं, सलाह दे रहे हैं कि नीतीश बाबू आप शेर की सवारी कर रहे हैं और शेर की सवारी करना दो धारी तलवार की तरह है। देखिए, जो शेर की सवारी करते हैं, बाहर से तो लगता है कि ये आदमी बड़ा पावरफुल होगा कि शेर की सवारी कर रहा है, लेकिन उसको पता है कि वो शेर के इशारे पे चल रहा है। शेर जिधर जिधर कहेगा वो वहीं जाएगा और शेर से अगर उतरेगा तो शेर उसको खा जाएगा। तो क्या ये सच्चाई शेर पर सवार नीतीश कुमार भी समझ रहे हैं? कहा यही जा रहा है कि भाजपा के खेल को नीतीश कुमार समझना शुरू कर चुके हैं कि भाजपा आखिर बिहार में खेल कौन सा खेल रही है और ये खेल अगर अंजाम तक पहुंचा तो फिर जनता दल यूनाइटेड कहाँ रहेगा और नीतीश कुमार कहाँ रहेंगे। चिराग मॉडल, इसके बाद prashant kishor का मॉडल और अब आरसीपी सिंह का मॉडल, ये क्या है? इन मॉडल का क्या असर होगा जनता दल यूनाइटेड के सेहत पर, इसकी चर्चा अभी सत्ता के गलियारों में है। यही कहा जा रहा है कि क्या हुआ उद्धव ठाकरे का, याद करिए नीतीश बाबू, साथ साथ चुनाव हुआ, मुख्यमंत्री बनाने का वादा था, लेकिन फिर हुआ क्या? ये तो उद्धव ठाकरे की ताकत थी जो वो सरवाइव कर गए, लेकिन आपके साथ तो वो बात भी नहीं है। इसलिए आइए, माया मोह छोड़िए और इंडिया ब्लॉक की तरफ आइए। Rahul gandhi और akhileshyadav ने एक खुला ऑफर nitish kumar को दिया है। देखिए, दीपावली के दिन आरसीपी सिंह की पार्टी का गठन हुआ, आसा नाम है उसका। तो क्या ये आशा भाजपा के लिए है? ये सवाल कल से ही पूछा जा रहा है। आपने जिसको टारगेट किया है, कुर्मी वोटरों को, कुशवाहा वोटरों को, अति पिछड़ा वोटरों को, वो किसका वोट बैंक है बिहार में? आखिर नीतीश कुमार की ताकत क्या है? यही वोट बैंक है ना जिस पर नीतीश कुमार राजनीति करते हैं, पिछले 20 साल से मुख्यमंत्री बने हुए हैं। अब उस पर एक सेंधमारी आरसीपी सिंह भी करने की कोशिश करेंगे। prashant kishor तो कर ही रहे हैं और चिराग मॉडल तो साबित हो चुका है 2020 में। अगर ये तीनों फोर्स nitish kumar को घेरने में लगा दिया भाजपा ने, तो फिर nitish kumar निकलेंगे कैसे? एक कोने पर तो भाजपा खुद भी खड़ी है, यानी चौतरफा जो घेराबंदी है nitish kumar की, इसके प्रति rahul gandhi और अखिलेश सिंह उनको आगाह कर रहे हैं कि अभी भी मौका है, आप संभलिए, नहीं संभलिएगा तो बर्बाद हो जाइएगा। आइए हमारे तरफ, आपका रास्ता खुला है, आपका स्वागत है।
Akhilesh yadav ने क्या कहा कल इंटरव्यू में कि हमको तो नीतीश कुमार ही लेके आए इंडिया ब्लॉक में, हम तो थे ही नहीं और हम आ गए और खुद चले गए। लेकिन एक बात उन्होंने कह दी जाते जाते कि समय आएगा वो भी हमारे साथ आ जाएंगे। तो क्या वो समय आ चुका है? उपचुनाव के नतीजों के बाद, महाराष्ट्र और झारखंड के नतीजों के बाद वो समय आने वाला है जब नीतीश कुमार कोई बड़ा फैसला लेंगे और जो शेर, जिस शेर पर वो सवार है उससे उतरकर इंडिया ब्लॉक के सुरक्षित घेरे में वो चले जाएंगे। बिहार की सियासत को समझने वाले अच्छी तरीके से जानते हैं कि अगर नीतीश कुमार की पार्टी आज तीसरे नंबर पर है तो चिराग मॉडल इसके लिए जिम्मेदार है। जनता दल यूनाइटेड की जो जो सीटें थी वहाँ पे एलजेपी और चिराग के कैंडिडेट ने खेला किया और पार्टी 45 सीटों पर आकर सिमट गई, तीसरे नंबर की पार्टी बन गई। उपचुनाव हो रहे हैं बिहार में चार सीटों पर। यहाँ का खेल देख लीजिए आप, यहाँ क्या-क्या होने वाला है। एक सीट पर लड़ रही है जनता दल यूनाइटेड। देखना बड़ा दिलचस्प होगा कि उस सीट पर भाजपा का जो कैडर है, संघ की अपनी जो ताकत है और जो अपर कास्ट वोटर है वो मदद करता है मनोरमा देवी को या नहीं करता है, ये बड़ा सवाल वहां पूछा जा रहा है। भाजपा कितनी शिद्दत के साथ मनोरमा देवी के साथ रहेगी बेलागंज में, इस पर भी नज़र लोगों की है। और कहीं अगर नतीजा उल्टा पुल्टा हो गया तो समझिए कि बवाल तय है। अभी तो कहा जा रहा है कि यादव वोटों में डिवीजन हो रहा है, मुस्लिम वोटों में डिवीजन हो रहा है, तो मनोरमा देवी को इसका फायदा मिलेगा। लेकिन फायदा तब मिलेगा जब भाजपा की ताकत साथ-साथ लगेगी मनोरमा देवी के साथ। जो अपर कास्ट वोटर है, जो बनिया वोटर है, वैश्य वोटर है, वो वोट करेगा तब ना, उसको तो वोट करना पड़ेगा मनोरमा देवी के लिए, तभी तो बेलागंज की जीत सुनिश्चित होगी जनता दल यूनाइटेड की, वरना वो जीत होगी कहाँ से। एक बात और कही जाती है, देखिए हम आपको बताएं, एक बात और कही जाती है कि जो लालू यादव से नाराज अपर कास्ट वोटर है, जिसकी एक पसंद होता था नीतीश कुमार की पार्टी या कोई दूसरी पार्टी, वो अब धीरे-धीरे prashant kishor को भी पसंद करने लगी है। उनके पास एक ऑप्शन आया है prashant kishor के रूप में कि चलिए नि-, नहीं देना है लालू प्रसाद को तो prashant kishor के पार्टी को दे देते हैं। पहले इंडिपेंडेंट में दे देते थे, नोटा में दे देते थे, लेकिन अब उनको लगता है कि चलिए एक पार्टी है तो उसी में दे दे। अगर इसी तरह का खेल अगर आरसीपी सिंह ने कर दिया नालंदा और दूसरे इलाकों में, कुर्मी बहुल इलाकों में, कुशवाहा बहुल इलाकों में, तो वहाँ पर भी वही खेल होगा।
तो इन चीज़ों को नीतीश कुमार भी अब समझ रहे हैं, देख रहे हैं कि आखिर उनकी घेराबंदी कितने सलीके से भाजपा कर रही है। चौतरफा घेराबंदी इसी को कहते हैं। एक तरफ से आरसीपी सिंह, एक तरफ से चिराग पासवान, एक तरफ से prashant kishor और पीछे तो भाजपा है ही है। चारों तरफ की एक घेराबंदी जिससे नीतीश कुमार को निकलने की सलाह rahul gandhi और akhileshyadav दे रहे हैं कि समय है, मौका है, आप निकलिए, चुनाव के नतीजे आने वाले हैं, उसके बाद आप फैसला लीजिए कि आपको करना क्या है। तो nitish kumar खेमा भी इंतजार कर रहा है चुनाव के नतीजों का ही, उपचुनाव के नतीजों का ही, कि वो नतीजा आता क्या है। झारखंड में तो दो ही सीट पर जनता दल यूनाइटेड है, वहाँ तो जो बेइज्जती हुई सो हुई। एक सीट पर यहाँ बाय इलेक्शन है बेलागंज में, जहाँ से मनोरमा देवी चुनाव लड़ रही है। इन सब के जो रिजल्ट आएंगे वो जनता दल के पॉलिसी डिसीजन में बहुत अहम मुद्दा निभाएंगे। nitish kumar भी उसका इंतजार कर रहे हैं। लेकिन सबसे बड़ी बात यह है कि क्या भाजपा का पूरा सपोर्ट जनता दल उम्मीदवार को मिलेगा झारखंड में भी और बिहार के बाय इलेक्शन में भी, ये तय करेगा कि आगे का रिश्ता रहेगा कैसे। nitish kumar शेर की सवारी करते रहेंगे या शेर से उतरने के लिए वो मजबूर होंगे, एक रिस्क उनको लेना पड़ेगा उतरने का। अब शेर उनको खा जाएगा या वो इंडिया ब्लॉक के सुरक्षित घेरे में चले जाएंगे, ये तो वक्त बताएगा। लेकिन फिलहाल जो घेराबंदी nitish kumar की हुई है उससे जदयू खेमा तो परेशान है ही। भाजपा का उग्र हिंदुत्व देख ही रहे हैं, उस लाइन से भाजपा पीछे नहीं हटेगी। जेपी नड्डा आ ही रहे हैं सात तारीख को, nitish kumar से उनकी वन टू वन मीटिंग भी है, छठ घाटों पर भी जाएंगे, समझाने की कोशिश भी करेंगे और समझने की भी कोशिश करेंगे कि ये रिश्ता आगे कैसे बढ़ाया जा सकता है। अगर बात नहीं बनी तो फिर बड़ा डिसीजन भी हो सकता है जिसकी चर्चा हो रही है बिहार में। ये सब तय होगा तेईस तारीख के बाद, और उस पल में nitish kumar कोई बड़ा डिसीजन लेंगे, इसकी भी तैयारी चल रही है अंदर खाने, ये हम आपको बता दें। क्योंकि खेल जो है भाजपा का उसको सब समझ रहे हैं सब लोग, और nitish kumar तो बहुत संजीदगी से समझने लगे हैं। क्योंकि देखिए दो ही शख्स हैं बिहार में, लालू प्रसाद और nitish kumar, जो बिहार के चप्पे चप्पे के सियासत को समझते हैं, आगे क्या उसमें करना है इसकी भी उनके पास सलाहियत है कि वहाँ चीज़ों को कैसे आगे बढ़ाया जाए। इसके बाद ही किसी का नंबर आता है। तो nitish kumar कोई कच्चा खिलाड़ी है नहीं, वो भी समझ रहे हैं कि हम भी शेर पर ही सवार हैं और शेर पर सवार हैं तो हमको कब उतरना है और कितनी दूर तक आगे जाना है।
लोग उनके हेल्थ का वास्ता देते हैं कि हेल्थ अच्छा नहीं है तो कोई बड़ा डिसीजन कैसे ले सकते हैं नीतीश कुमार। जैसे चल रहा है चलने दीजिए, बार बार वो कहते ही हैं कि अब हम कहीं जाएंगे नहीं, तो समझाने वाले उनको समझाते हैं। अरे शरद पवार का उदाहरण लीजिए ना भाई, अस्सी साल के हैं, कैंसर से प्रभावित हैं, पूरी पार्टी चली गई, विधायक चले गए, सांसद चले गए, इतनी ताकत थी कि अपने बलबूते पूरी पार्टी को उन्होंने खड़ा कर दिया। तो वो उदाहरण तो सामने है शरद पवार के रूप में, कहाँ दिक्कत है? जेपी का लोग उदाहरण देते हैं कि जब जेपी अपने उस उम्र के उस दहलीज पर थे, काफ़ी कमज़ोर थे, एक गिलास उठाने की भी ताकत उनके पास नहीं बची थी जैसा लोग बताते हैं, लेकिन उन्होंने इंदिरा गांधी को सत्ता से बेदखल कर दिया। वो ताकत थी जेपी के पास। तो उम्र और ये तमाम चीज़ें अपनी जगह पर है, उसका अपना महत्व है, प्रभाव है, लेकिन ये कह देना कि उम्र की जिस दहलीज पर नीतीश कुमार हैं और उनका स्वास्थ्य कैसा है, कोई बड़ा राजनीतिक फैसला नहीं लेंगे, ये इसमें सच्चाई नहीं है। अगर विल पावर है और चीज़ों को अगर समझ रहे हैं नीतीश कुमार, तो ज़रूर उपचुनाव के नतीजों के बाद, चुनाव के नतीजों के बाद कोई बड़ा फैसला वो ज़रूर लेंगे, ऐसी उम्मीद इंडिया ब्लॉक के नेताओं को है। और जिस तरह की सलाह और जिस तरह का ऑफर Rahul gandhi ने दिया है और akhilesh yadav ने दिया है, ज़रूर इस पर विचार nitish kumar कर रहे होंगे। आप देखते रहिए Capital TV Bihar। आपका बहुत धन्यवाद, आपका बहुत बहुत शुक्रिया।